नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, बागेश्वर धाम ये काफ़ी दिनों से, जब से वो नागपुर आए तब से एक चर्चा का विषय बने हुए हैं। उन पे कई लोग सवाल उठा रहे हैं, उनकी जो जिस तरीके से वो लोगों के मन की बात बता देते हैं, उनके बारे में बता देते हैं, ये पे कई सवाल उठा रहे हैं। और वहीं दूसरी ओर कुछ लोग सनातन धर्म के समर्थक में इन्हें समर्थन दे रहे हैं। आपको बता दूं कि 5 से 11 जनवरी नाग-, तक नागपुर में बागेश्वर धाम आए हुए थे, पधारे हुए थे और जिसमें 7 और 8 जनवरी को इनका दिव्य दरबार लगा हुआ था, जिसको लेकर के अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति के अध्यक्ष श्याम मानव ने सवाल उठाया था। श्याम मानव जी ने इस पे, अ, नागपुर पुलिस को शिकायत की थी और इस पे मामला दर्ज करने की बात। Commissioner of police Amitesh Kumar का साफ कहना है कि अंधश्रद्धा या फिर चमत्कार जैसी कोई भी बात कुछ भी सामने नहीं आई है। अंधश्रद्धा निर्मूलन एक्ट 2013 या फिर ड्रग एंड कॉस्मेटिक जैसी कोई भी तर, किसी भी तरीके की इस पे कोई बात नहीं है। हम आपको commissioner of police Amitesh Kumar, जो नागपुर के सीपी हैं, इनकी बाइट सुनाते हैं।
देखिए, इसमें विशेष करके उन्होंने कुछ उल्लेख अपने अर्ज में किया था। हमने जो भी नागपुर के पहले की कोई भी एक्टिविटी या कोई भी वीडियो या नागपुर से जाने के बाद की वीडियोस हमने कंसिडर नहीं किया है। जो यहाँ पे रहने का, जैसे दिव्य दरबार जो सात और आठ तारीख का था, तीन तीन घंटे के अंदाज में दोनों वीडियोस थे जो पब्लिक डोमेन पे भी अवेलेबल है, उनको हमने बहुत बारीक तरीके से देखा है और इसमें किसी भी प्रकार का आ, कोई आ, ये जो कायदा है सुपरस्टिशन अंधश्रद्धा निर्मूलन कायदा या ड्रग एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट, उसके किसी भी प्रोविज़न के अंतर्गत गुनाह नहीं दिख रहा है। जो पूरा टोन एंड टेनर उस पूरी वीडियो में जो महाराज की है, उसमें किसी प्रकार की उनकी इस प्रकार की धारणा कि वो अंधश्रद्धा फैलाना चाहते हैं या कोई चमत्कार करना चाहते हैं, इस प्रकार की कोई भी बात जो कि एक्ट के अंतर्गत गुनाह होता है।
तो जैसा कि आपने सुना कि बागेश्वर धाम के धीरेंद्र शास्त्री को क्लीन चिट दिया गया है, उन, उन पे किसी भी तरह का कोई ऑफेंस, कोई गुनाह साबित नहीं होता है और इसीलिए उन्हें क्लीन चिट दिया गया है, किसी भी तरीके के कोई मामला दर्ज नहीं होगा। और सीपी साहब का ये भी कहना है कि इस चीज़ की जानकारी जिन्होंने शिकायत की थी, जिनका नाम श्याम मानव जी है, श्याम मानव जी को पत्र द्वारा ये सूचना दे दी गई है। और अभी तक जो देश में जो सवाल चल रहे हैं, हम उसके बारे में आपको बताना चाहते हैं। जब धीरेंद्र शास्त्री जी नागपुर आए थे 5 से 11 जनवरी के बीच, तो उनसे मिलने यहाँ के बीजेपी के बड़े-बड़े लीडर वहाँ पहुँचे, उनसे आशीर्वाद लेने पहुँचे, जिसमें से उप मुख्यमंत्री गृह मंत्री देवेंद्र फडणवीस हो या फिर नागपुर के सबसे बड़े लीडर नितिन गडकरी जी हो, ये सभी उनसे मिलने पहुँचे, उनसे आशीर्वाद लेने पहुँचे, उनका स्वागत भी किया।
उसके बाद ये सवाल उठाया गया कि जिस तरीके से धीरेन्द्र शास्त्री जो चीज़ें बता रहे हैं, जो लोगों को कर रहे हैं, उसमें गुमराह किया जा रहा है और कहीं ना कहीं अंधश्रद्धा फैलाई जा रही है, और जिसको लेकर के श्याम माधव ने कंप्लेन किया, शिकायत दर्ज किया। लेकिन इस पे ऐसा बताया जाता है कि बीजेपी के जो लोग हैं, बीजेपी के जो कार्यकर्ता है, वो धीरेन्द्र शास्त्री को सपोर्ट कर रहे हैं। और सपोर्ट करने का पीछे का रीज़न ये बताया जा रहा है कि यदि उनके लीडर, उनके नेता फडणवीस या गडकरी जैसे लीडर अगर उनसे मिलने जाते हैं और उसके तुरंत बाद इस तरीके की चीज़ें होती है तो कहीं ना कहीं इसका फ़र्क उनके लीडर पे, उनके लीडर के व्यक्तित्व पे भी पड़ता है, और इसीलिए बीजेपी के लोग सपोर्ट कर रहे थे। ये सवाल कब तक उठते रहेंगे और कब तक ये चीज़ें होती रहेंगी, और खैर समझना आपको है और समझना हमें है कि ये चीज़ें सही है या गलत है। हम किसी को भी सपोर्ट या किसी का भी अपोज नहीं करते हैं। जो चीज़ें सामने हैं वो हम आपको सच बताते हैं। आप देखते रहें आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ, सिर्फ INBCN NEWS पे। Thank you.